एक बार फिर से हमारे सभी students का target गुरुकुल के इस online digital platform पर स्वागत है अगर आपका target लखनो विश्विद्याले हो या फिर आपका target डीडियो वो आप सभी लोग के लिए video काफी important है जैसा कि thumbnail देखे आप लोगों ने समझ गया होगा कि जो इसमें discussion करेंगे वो history के important question को हम discussion कर करने वाले हैं जितने बच्चों के सेल बस में हिश्ट्री है यानि कि आपका बीए का दिखांब यह फिर आपका लबी इंट्रेंस इस्ट्री इस लगबग 5-6 question इस आपके single video से आने वाले हैं इतने important question क्वेश्चन की quality क्या है question का label क्या ठीक है यहां टारगेट गुरुकूल को आप जानते हो पहले से ही कि जो आपके कंटेंट होंगे वो इंग्लीश और हिंदी दोनों लांगोई में प्रवाइड की जाते हैं बिल्कुल इसके लिए निशिंत्र ना यूपी बोर्ट सिवेसी बोर्ट सभी बच्चे हमारे लिए उतना इंपोर तो आप लोग को इतने चीज़ें क्लियर होनी चाहिए कि आप एक कौन सा हरपा सबयता है सिंदू गाटी सबयता क्या है यह इंपोर्टन टॉपिक है अगर अभी तक आप लोग अपने सेलबस को नहीं देखें डीटेल सेलबस की बात कर रहे हैं अगर आपको सेलबस में आपका लीगल है तो उसमें कौन कौन चेप्टर से क्वेशन पूछेगा उसका सेलबस आपको पता होना जाइए इसके लिए आपको टार्गेट गुरुकुल मॉइल डाउनलोड करीए अभी वीडियो के लाश्टन बता रहेंगे कैसे अप सेलबस को डाउनलोड करोगे वी है किस आधूनिक स्थितेए तो इहां पर चहिंप क्या बोलता है पहले तो मैं आप लोगो थोड़ा सा पीछे आपके खड़ा है बस आगे चलना है पीछे से पूरा सपोर्ट आपका हमारा रहेगा ठीक है बस एक कदम बढ़ाते जाओ अपनी शफलता की तरफ पूरा आप लोग का आपका पाकिस्तान आपका पाकिस्तान आपका राइट अंसर हो जागा ठीक है एक ही क्वेशन को मैं मेरा काम होना चाहिए नूट करना को नूट करोगा इस पीडियाफ की जरुवत होगी जितने बच्चे बैच में होंगे उनको पता होगा पीडियाफ आल्रेडी उनको मिल चुकी होगी ठीक है तो वह जाकर पीडियाफ अब देख लेजी अगर आपके रिकार्मेंट होगी तो पीडियाफ आपको भी प्रवाइड करते जाएगा तो परिसान उन्हें जरुवत कुछ भी नहीं है यहां पर देख़ी आपका जो तूसरा क्वेश्यन वह क्या है हरप सबता के केंद्र में कौन सी नदी थी आप्स बैटा के केंद्र में कौन सी नदी थी हरफका सब्रेटा थी इतना क्लिर हुआ आपका चौथा qu정 ने देखें चौथ्य quoten में अपका क्या पूचता है कि हडपा सभीता' का सबसे बड़ा नहगर कौन सा था हडपा सबेता का सबसे बड़ा जो नगर था वो कौन सा था तो यहां पूछ रहा है आप लोग का यहां पर आपका अप्शन है मोहन जोदरो हडपा या फिर लोथल या फिर दोला वीरा ठीक है तो यहां पर चार अप्शन से रहेंगे लेकिन आपको ट्रीक राइट आंसर पर कि अंद्शन होना चाहिए आपको क्लिएर सिजह में आ रहे तो और कमेंट सेसीन में जरूर बताना क्वा का फिडबाएक हमारे लिБहुत हिमाहीड़ता है तो आपप लोग एक बार जरू बताना क्लास कैसी लगी कंटेंट आपको संमझ में आ रहे हैं नहीं है क्वंजinizi 生म कौनें वाले आपके लगतार आपके जो सिरीज होगी वह म कंटिणेव करते रहेंगे तो आप लोग मोटिवेट करते हैं अब का मैं मोटिवेशन देना क्योंकि आप लोग लोग होता है यहां बताते हैं अगला जो कोईशन हरपा सब्यता की विशेश इसकी परिस्कृत यह आपका राइट आंसर यानि कि जो विशेश परिस्कृत प्रडाली थी वह क्या थी लिखना था या धर में असरकार ऐसी चाहिए यानि आप लोगा जो राइटिंग है वह आपका राइट आंसर हो जाएगा अगला कोईशन देखें कि किस समय के आसपास विक्सित हुई यानि कि यह सबसे इंपोर्टेंट कोईशन है इस चीज को तो आप याद रखना है हिस्ट्री में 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 जानते हो हिस्ट्री में क्या होता है बच्च Zarbs होते हैं कि हिस्ट्री में डेड बहुत करने पिखेंड हो Penis आपका 1300 इसा पूर्व के बीच में इसका विकास हुआ ठीक तो जो डेट है उसको अपने कॉफी पिन पे नोट कर लीजिए एक अपना एक बुक बनाए ना या आप एक बार जितने भी सिरीज कराया जाते हैं उसको करके नोट करते रहो पढ़ते रहो ठीक है इसके इससे क्या होगा कितना मेरे कोशन तयार नहीं हो रहा है कौन सब्सक्राइब डूब बताना कि क्लास कैसी लगी और आप लोग को ऐसे कंटीन्यू क्लास की जरूबत होगी तो अप एर रण लोहा आपकाा राइड आंसर हो जाएगा ठीक है और अब ही पूछ दे किस का अप्योग किया जाता था तो आपको या अगर यह तीनोए शच्च पर क्लिक कर दोगी थिक अब वहीं पर आगे बढ़ते हैं कुश्चन को ध्यान से देखिए आप क्या है कि एक बर्याप वासियों किस जानवर को पालतू बनाया था यह आप बोल रहा है आडपा वासी किस जानवर को याणि अडपा सब्वेता में पालतू जानवर कौन से था घोड़ा था या उठ था या गाय थी या भेड तो आपका जो गाय होगा वह आपका राइट अंसर या निकाड़ पालतू जानवर में गाय को बनाएगा सबसे आपके लाइक है पर कमेंट प्लीज आप लोग मोटिवेट करें हर फेकल्टी को जितने भी आप लोग बतारें किसी यूट्व चैनल पर क्लासेज देखते हो किसी के भी क्लासेज देखते हो अगर वो आपको पढ़ा रहा है यूट्यूब पे उसका मोटिवेशन होता है व उनको भी अच्छा लगेगा और आपको पढ़ने में भी मजाएगा ठीक कूशन ये पूछता है कि हडपावासियों के पास की एक जटिल प्रडाली थी जो व्यापार और वाडिज के दिये महत्वपूर थी कौन सा था या भार या मापन या फिर करो या फिर मुद्रा या पैरीफ तो आपका जो राइट अंसर होगा बहार और मापन बहार और मापन जो था वह मुख्या जटिल प्रडा लिए जिसका उपयोग हुडपा वासी करते थे तो सायोंग करता था ठीक हैब आगे बढ़ते हैं आप आपको या दखना बहार और और मापन क्या था था तो ह 11 हडपपावासी का प्रयोग करने वाली सबतर्थ यानि हडपपावसी पै कोंसी चीज का विस्कार की है उस्का उपयूग करनाiform सुरू किये तो friends आपका पहिया आपका right answer होगा ठीक है मतलब सबसे पहले हडपा वासी ही पहिया का यूज का ना सुरू की है जो आज देखते हैं 4 वीडल चलते हैं 2 वीडल चलते हैं या बैल गारी में देखते हैं तो clear है कि आप लोग का पहिया का उपी हो गए हडपा वासी यानि हडपा सब्वेटा से इसका विकास हुआ और आज इतना आगे यह डेवलप कर गया ठीक है तो आपको याद रखना कि पहले यूज कहां पर हगा था तो हडपा वासी इसका यूज सबसे पहले किये थे तो इसको नोश्ट हो गई थी यहां पर अपको यूज स्मझेंगे तो यह पर आपका यूज के वज़्य से नश्ट हो गई जो आपका right answer होगा युद्ध यानि युद्ध के वज़े से जो आप लोग की हडपा सबेता थी वो नश्ट हो गई थी ठीक आपको ये रिजन भी याद दखना है नश्ट होने का वज़े युद्ध था ठीक तेरे नमबर कोशन क्या बोलता है कि हडपा या बोल रहा है हडप लिपी को अभी पूरी तरह से पढ़ा जाना बाकी है लेकिन इसे का एक रूप माना जाता है तो फ्रेंस द्रवीड यानि आपका द्रवीड जोगा ये राइट अंसर ठीक यानि संस्क्रीट तमेल ये क्या लिखा है ये का आप लोग की भासा लिखी गए ठीक है तो द्रव करें ठीक है आगे बढ़ते हैं चौदर नम्हों कोश्ण बोलता है कि लोथल के हड़ापा सहर में कौन सी नदी इस्थिति यहां पर थोड़ा मिस टाइपिंग है तो उसको आप इग्नोर करेंगे यहां पर कोश्य मैंने पढ़ दिया कि आपके जो लोथल के हड़ापा सहर म लेकर ति ठीख आगे बढ़ते हैं अगला कiones जो बोलता है कि आप का ओटाए जो आपका नेक्स खें क्वेश्शंन की लिए जाने जाने जाते थे तो अपने राइट अंसर हो जाएगा अगला कोशिशन अगला कोशिशन क्या बोलता है इसको भी आप नोट कर लेना कई बार इंटरेंस पूछे जा चुके हैं हडपा वासी किस प्रकार के अब उसर बनाने में तो आपको मिलेगा रिंग या फिकंगन हार उपर के सभी तो आपका होगा तो आपको समझ में आउंगे अभी कुश्चन कराने की वीडियो काफी लंबी हो जाएगी लेकिन हम बसे लेकिंब डेखने के इंपॉस्चें के बच्चों को यरुवत है वह जो आपको करा दिये जाएंगे और जो आप लोग बच्चे जितने पेड श्टूडेंट हैं अगर आप लोग को जाके अपने बैच को चेक करें वहाँ पर पीडियाफ होंगे सारे सब्सक्राइब कर लें अगर वह लखनो विश्विद्याले या फिर आप डीडियू यानि कि गोरपूर विश्विद्याले इंटरेंस एक्जाम की तयारी कर रहे हो तो तर्गेट गुरुकूल के मुवाइल एप को आपको जरू डाउनलोड करना वाप डिटेल सेर्बस मिल ज आपको हर सब्जेक्ट की पढ़ा रही होगी और जो भी डाउट समस्या होती है आप कमेंट से समस्म बताएं नेक्स्ट वीडियो उसी टापिक पे अप्लोड कर दीजाए कि क्लास कैसी लगी कमेंट में ज़रू बताना थैंक्यू